हे गाइस तो कैसे हो आप सब लोग? सबसे पहले तो thank you so much guys कि आपने मेरे न्यू सॉन्ग बारी हमारी है कि टीजर को इतना सपोर्ट दिया। जिन्होंने भी अभी तक नहीं देखा है गाइस जाओ जाके देखो सपोर्ट दो लाइक करो शेयर करो कमेंट करो। गाना बस कुछ दिनों के अंदर आप लोगों के आंखों के सामने होगा एंड I hope आप लोग उसको भी उतना ही प्यार दोगे जितना आप लोग ने फ़र्स्ट सॉन्ग को दिया था। अब आते हैं गाइस वीडियो के ऊपर बट उससे पहले गाइस अगर आप लोग कहीं से भी इस चैनल पर क्लिक करके नए आए हो या तो पुराने हो और अभी तक अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है गाइस तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दे और बाजू वाले बेल आइकन को प्रेस करके उसको ऑल पे सेट कर दे ताकि आपको मेरे हर एक वीडियो का नोटिफिकेशंस मिलते रहे टाइम टू टाइम जैसे मैं वीडियो अपलोड करूँ। और गाइस मैं इस बारी हमारी है ऑफिशियल टीजर की बात कर रहा था, जिसने भी अभी तक नहीं देखा है, जाओ जाके देखो, एक दिन में बाईस हज़ार व्यूज़ है, पाँच हज़ार लाइक्स है, जितना हो सके उतना शेयर करो और भाई क्या ही बोलूँ, जो कहना है वो करो। हाँ तो गाइस अब बात करते हैं वीडियो की। तो ये वीडियो ना गाइस आप सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोग थंबनेल और टाइटल देख के तो समझ गए हो कि आज मैं किस टॉपिक के ऊपर बात करने वाला हूँ। जी हाँ गाइस आज मैं आप लोगों को बताऊँगा कि कौन सा पेट आप लोगों के लिए यूजफुल हो सकता है रैंक में, क्लैश स्क्वाड में, क्योंकि बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई हमको कौन सा पेट यूज़ करना चाहिए, कौन सा पेट यूज़ नहीं करना चाहिए। जैसे कि अभी आप लोग ने देखा कि वो मंकी आया, ठीक है, वो मंकी है कि क्या है मेरे को नहीं मालूम। वो मंकी जो आया मैंने भी लिया है गाइस, ठीक है, बट मैं यूज़ नहीं करता हूँ, मैंने बस वीडियो बनाने के लिए लिया था, जैसे सब यूट्यूबर्स कहते कोई यूज़ नहीं करता, बस वीडियो बनाने के लिए ले लेते हैं। बट सब लोग के अंदर क्या होता है भाई, ये यूट्यूबर ने लिया है तो भाई यूजफुल रहेगा, चलो यूज़ करते हैं, बट ऐसा कुछ नहीं होता है गाइस। आज आपका हर एक डाउट मैं क्लियर कर दूंगा, तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। कुछ नया चीज़ करने का सोच रहा हूँ, मुझे मालूम है कि उतने व्यूज़ नहीं आएंगे, बट देखते हैं क्या होता है, ठीक है। तो यार अलग अलग टाइप की चीज़ हो, जैसे कि अगर आप रैंक पुशर है, मतलब आपको रैंक पुश करना है, आपको हीरोइक जाना है, आपको दूर दूर जगह पे उतरना है, उस हिसाब से भी एक पेट होता है। फिर अगर आप रशर हो कि मतलब घुस के मारना है आपको, तो उसके लिए अलग पेट होता है, और क्लैश स्क्वाड के लिए अलग पेट होता है। जैसे कि जो नया पेट आया मंकी गाइस, मैं आप लोग को दिखा देता हूँ वो पेट, वरना आप लोग बोलोगे कि भाई कौन सा पेट की बात कर रहा है। हाँ तो गाइस जैसे कि आप लोग देख सकते हो, ये बिस्टन इसका नाम है। इसकी जो स्किल है guys, throwing distance of grenade, glue wall, flash bang and smoke grenade increase by ten percent. वो धीरे धीरे आगे आगे बढ़ते जाएगा जैसे हम इसका लेवल अपग्रेड करेंगे। अब इसको कहाँ पे यूज़ करना है, बहुत लोग सोचते हैं भाई इसको रैंक में यूज़ करेंगे तब फ़ायदा होगा, बहुत लोग सोचते हैं भाई इसको अगर हम पुशर है तब यूज़ करेंगे तो फ़ायदा होगा, तो आप लोग गलत हो। इसको आप लोगों को अगर यूज़ करना है तो सबसे बेस्ट इसका यूज़फुल है वो है क्लैश स्क्वाड में, क्योंकि ये तीनों के लिए एकदम सही है। क्लैश स्क्वाड में हमको ईजिली ग्रेनेड मिल जाता है, ईजिली ग्लू वॉल मिल जाता है, ईजिली फ्लैश बैंग मिल जाता है, ईजिली स्मोक मिल जाता है। तो हर एक चीज़ हमको क्लैश स्क्वाड में मिलती है। अगर आपको क्लैश स्क्वाड में हीरोइक जाना है या उससे ऊपर जाना है, जैसे कि आप लोगों ने देखा रहेगा बहुत सारे लोग हीरोइक 56, हीरोइक 36, तो उनके लिए गाइज ये सबसे बेस्ट पेट है मेरे ख्याल से, क्योंकि यार ये हर एक वो काम करेगा जो हमको क्लैश स्क्वाड में एक पेट का चाहिए। जैसे कि अगर आप पांडा लोगे गाइस तो वो दस हेल्थ देता है किसी को भी मारने के बाद। वो इतना यूजफुल नहीं है क्योंकि क्लैश स्क्वाड एक छोटा सा जोन होता है, वहाँ पे एक साथ अगर चार बंदे पुश कर दिए तो वो दस हेल्थ भी कुछ काम का नहीं है। बट अगर आप ये पेट लेते हो सीधा अगर दूर तक आप ग्रेनेड फेंक सकते हो तो ये बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। अब बात करते हैं गाइस कि कौन सा पेट आप लोगों के लिए, अगर आप लोग रैंक पुश करना चाहते हो तो कौन सा पेट आप लोगों के लिए सबसे ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो गाइस जो रैंक पुशर है, जिनको हीरोइक जाना है, हीरोइक से ऊपर जाना है, मैं बात की बात कर रहा हूँ, ठीक है, स्टार्टिंग में उतरते ही नहीं, ठीक है, मतलब कि जैसे ही रैंक मोड आया उसी में आप लोग को हीरोइक जाना है, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, जो धीरे धीरे जाना चाहते हैं, ठीक है, तो उनके लिए सबसे अच्छा और सबसे यूजफुल सबसे पहला ऑप्शन मैं दूंगा पांडा का, ठीक है। अब पांडा का मैं क्यों दूंगा पांडा, क्योंकि देखो अगर आपकी कहीं फाइट हो गई, अगर आप स्क्वाड खेल रहे हो, अगर आप डुओ खेल रहे हो, लॉन्ग डिस्टेंस फाइट हो गई, तो अगर आपने सामने वाले बंदे को मार भी दिया तो आपको दस हेल्थ मिल जाता है, प्लस एक्स्ट्रा हील मिलता है आपको, तो वो एक प्लस पॉइंट होता है। एंड इतना इसका नहीं, बट सबसे मेन अगर मैं बोलूँ तो जैसे कि मैं भी इसको यूज़ करता हूँ, काफ़ी मैक्स लेवल है ये पेंगुइन, सबसे बेस्ट। अभी तो दो दो ग्लू वॉल मिलता है भाई, ठीक है, यूजफुल पेट है रैंक पुशर के लिए, जिनको रैंक पुश करना है पेंगुइन लेके आप खेलो, बहुत मजा आएगा गाइज आपको। अब अगर हम बात करें गाइज जो रैंक बोलते ना कि एकदम रशर है, मतलब उनको देखना नहीं है आगे पीछे कौन है क्या है क्या नहीं, सीधा घुसना है, तो उनके लिए सबसे बेस्ट पेट है ये, क्योंकि यार first landing is the main thing, ठीक है। जैसे कि अगर आप पीक पे उतर रहे हो, सॉरी इतनी ख़राब इंग्लिश के लिए मेरे माइंड में कुछ और चल रहा था, बाकी मेरे को इंग्लिश आती है अच्छे से, ठीक है। अगर आप पीक पे उतर रहे हो एंड अगर आप सबसे पहले लैंडिंग नहीं करोगे तो बेटा आपको उतरने से पहले ही लोग मार देंगे। तो वो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है जो मेरे ख्याल से बस एक ही बंदा या एक ही पेट कर सकता है, वो है फेल्को, ठीक है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ गाइस कि बाकी सब पेट बुरे हैं, जैसे कि अगर आप इसकी भी बात करो वॉल एनफोर्समेंट, तो बहुत लोगों को मैं अगर बता दूंगा इसकी ये वॉल को प्रोटेक्शन देता है बाजू बाजू से ऊपर ऊपर से, बट अगर आप जैसे ही नीचे उतरे आपको वॉल ही नहीं मिला तो इस पेट का काम क्या है, एक पॉइंट बता रहा हूँ। और उसकी जगह पे हम अगर इसके साथ कंपेयर करेंगे, ठीक है, जैसे कि समझो कि एक प्लेन आ रहा है, आपको ये एंड से वो एंड पे उतरना है, ठीक है, तब तक आपके पास फेल्को लोड हो जाएगा और आप नीचे उतरते आपको ग्लू वॉल मिल जाएगी। तो भाई सबसे सही है ना चीज़। और अगर हम ये लेंगे, अगर हम नीचे उतरते हमको कुछ नहीं मिला तो हमको प्रोटेक्शन क्या, कहाँ से, किस एंगल से मिलेगा। अब बहुत लोग गाइज इनको यूज़ करते हैं, ठीक है, नाइट पैंथर को, जो कि बहुत ही अच्छा है क्योंकि ये पंद्रह परसेंट इन्वेंट्री स्पेस देता है एक्स्ट्रा, समझ रहे हो आप लोग, पंद्रह परसेंट, और उसके आगे भी ये देता रहेगा। मतलब अगर हम लोग ये करेंगे तो thirty percent, forty five percent, forty five percent, एक बैग का फोर्टी फाइव परसेंट एक्स्ट्रा ये देता है। तो आप लोग को उस हिसाब से सोचना चाहिए। बाकी अगर मैं बोलूँ तो क्लैश स्क्वाड, रैंक पुशिंग, रैंक पुशिंग और लास्ट वाला कहाँ गया? अरे ये रैंक रश है जो रश करके खेलना चाहते हैं उनके लिए। गाइज मुझे मालूम है कि इतना अच्छे से नहीं बना है ये वीडियो, बट उसके लिए मुझे माफ़ कर देना, क्योंकि देखो यार नया चीज़ ट्राई करते तो स्टार्टिंग में गलती होती है। अब मैं कैरेक्टर का लाऊंगा गाइस, क्योंकि बहुत लोगों के पास आलोक नहीं है, तो उनके लिए क्या चीज़ अच्छी हो सकती है वो मैं लाऊंगा गाइस। तो स्टे ट्यून एंड मिलते हैं आप लोग से अगले वीडियो में। Bye bye, see you, take care, love you all.